गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम क्लास सेवेंथ का हिस्ट्री का फ़र्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। ये बच्चा, बच्चों हमारा वीडियो नंबर वन है। देखिए, आपका चैप्टर फ़र्स्ट का नाम है हज़ारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल। आपके चैप्टर फ़र्स्ट में ये बताया गया है कि हज़ारों वर्षों के दौरान, जो हज़ार वर्ष पहले बीत चुके हैं, उनके दौरान जो परिवर्तन हुए हैं, उनकी पड़ताल को यहाँ पर बताया गया है। देखो बच्चों, ये मानचित्र दिया गया है यहाँ पर। मानचित्र फ़र्स्ट, अल इद्रिसी जो बारहवीं सदी के भूगोलवेत्ता थे, का बनाया हुआ दुनिया के नक्शे का एक हिस्सा, जिसमें भारतीय उपमहाद्वीप दिखाया गया है। ठीक है, इसमें कहा, क्या दिखाया गया है? एक भारतीय उपमहाद्वीप दिखाया गया है। अल इद्रिसी जो बारहवीं सदी के भूगोलवेत्ता थे, है ना, जियोलॉजिस्ट थे, उनका बनाया हुआ दुनिया के नक्शे का एक हिस्सा, है ना, जिसे भारतीय उपमहाद्वीप में दिखाया गया है। आगे देखो, मानचित्र वन और टू को ध्यानपूर्वक देखिए। मानचित्र वन को अरब भूगोलवेत्ता अल इद्रिसी ने ग्यारह सौ चौवन में बनाया था। यहाँ जो नक्शा दर्शाया गया है वह उसके द्वारा बनाए गए दुनिया के बड़े बड़े मानचित्र का एक हिस्सा है। भारतीय उपमहाद्वीप को जो दर्शाता है। ठीक है, जो अब यहाँ पे बताया गया है बच्चों कि जो दुनिया के सबसे बड़े मानचित्र का एक हिस्सा है जो यहाँ पर दर्शाया गया है। मानचित्रकार किसे कहते हैं आप जानते हैं? जो व्यक्ति मानचित्र नक्शे को बनाता है उसे मानचित्रकार कहते हैं। अब देखेंगे मान, आप यहाँ से पढ़ेंगे, मानचित्र टू एक फ्रांसीसी मानचित्रकार ने 1720 में बनाया था। दोनों नक्शे एक ही क्षेत्र के हैं, है ना। मानचित्र टू में क्या देखेंगे हम कि एक फ्रांसीसी मानचित्रकार ने 1720 में यह बनाया था। एक मानचित्रकार ने कब बनाया था बच्चों? नीचे हमने क्या पढ़ा था पहले, ग्यारह सौ चौवन में, ठीक है, और अब दूसरा कब बना था? 1720 में। दोनों नक्शे एक ही क्षेत्र के हैं लेकिन उनमें बहुत अंतर है। अल इद्रिसी के नक्शे में दक्षिण भारत को उस जगह दिखाया गया है जहां आज हम उत्तर भारत में उत्तर भारत को ढूंढेंगे तथा श्रीलंका का द्वीप ऊपर की तरफ है। जगहों के नाम अरबी में दिए गए हैं, उनमें कुछ जाने पहचाने नाम भी हैं, जैसे उत्तर प्रदेश का कन्नौज। आपने सबने सुना होगा कन्नौज नाम, उत्तर प्रदेश के कन्नौज का नाम आप सभी जानते होंगे। मानचित्र टू मानचित्र वन के बनने के लगभग 600 वर्ष पश्चात बनाया गया था। इस कालावधि में उपमहाद्वीप के बारे में सूचनाएँ काफ़ी बदल गई थी। यह नक्शा हमें अच्छा लगने लगेगा। उसमें विशेषकर तटीय इलाकों के बारीक ब्यौरे को देखकर बहुत आश्चर्य होता है। यूरोप के नाविक और व्यापारी अपनी समुद्र यात्रा के लिए इसी नक्शे का इस्तेमाल किया करते थे। जो ये नक्शा बनाया गया है, इसे यूरोप के नाविक और व्यापारी अपनी समुद्र यात्रा के लिए इस नक्शे का इस्तेमाल करते थे। अब देखेंगे अध्याय छः में इसे आगे। ये देखिए, लेकिन अब भीतरी क्षेत्रों पर नज़र डालें, क्या आपको इनमें से उतने ही ब्यौरे दिख रहे हैं जितने समुद्र तट वाले हिस्से में? गंगा के मार्ग को देखें, इसे किस तरह से दर्शाया गया है। इस मानचित्र में तटीय और भीतरी इलाकों के बीच ब्यौरों और बारीकी का जो अंतर है, आपके ख्याल से वह उसका कारण क्या है, इसके बारे में हम इस लेसन में आगे पढ़ेंगे। इतनी ही महत्वपूर्ण एक दूसरी बात यह है कि दूसरे युग तक मानचित्र अंकन के विज्ञान में भी बहुत बदलाव आ गया था। किसके साथ? दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है इसके साथ कि दूसरे युग तक मानचित्र अंकन के विज्ञान में भी बहुत बड़ा बदलाव आ गया था। इतिहासकार जब बीते युगों के दस्तावेजों, नक्शों और लेखों का अध्ययन करते हैं तो उनके लिए उन सूचनाओं के संदर्भों का, उनकी भिन्न भिन्न ऐतिहासिक पृष्ठभूमियों का ध्यान रखना बेहद आवश्यक होता है। अब आगे का बच्चों हम नेक्स्ट वीडियो में इस लेसन को पढ़ेंगे।